हेलो प्रेंट, विल्कम टू सुधा फैमली व्लोग, आज मैं रेस्टुरेंट इस्टाइल में कडाही पनीर की रेसिपी लेके आई हूँ, तो अगर आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी, तो लाइक कर दीजेगा, चैनल पे पहली बार आएँ हूँ, तो सब्सक्राइब कर लीजेगा, साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजेगा, ताकि कोई भी वीडियो डालू तो उसका नोटीपी के संतुरंत आपको मिल जाए, और एक बार इस तरह से बना कर जरूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगा आपको, चलिए फिर बनाना सुरू कर कडाही पनीर बनाने के लिए पहले थोड़ा सा तेल लेके, आप चाहे तो रिफाइंड ओले, मैं सरसो का तेल यूज़ कर रही हूं, पनीर को हल्का ब्राउन भून लेंगे, तो पानी सोखने तक और हल्का ब्राउन हो जाए, बहुत जादे नहीं भूनना है, लेकिन थोड खतम हो गया है, तो अब ईब पनीर को निकाल लेंगे, और फिर थोड़ा सा तेल डालकर इसमें, सिम्ला मीर्च, हलका ब्राउन कर लेंगे, इसको भी, तो इसको ब्राउन गहांत्या सोखने यूज़ कर लेंगे, मैं तो स्क्वाइर शेप में काटे हैं, इसी शेप में काते तो इस्मला मिर्च कम डाले हैं और अभी थोड़ा सा तेल डाल के लाथ कर प्याज तो प्याज अभी मोटा मोटा काटे हैं क्योंकि इसको भून कर फिर पीसना है तो प्याज को हलका भून लेंगे और इसी में अदरक लहसुन का पेस्ट और हरा मिर्चा पीसे हैं आप चाहे तो लाल मिर्चा डाले तो मैं लाल मिर्चा का यूज कम करती हूं तो लेसुन और अध्रक में ही यह हरा मिर्चा पीस लीए तब इनुट करके और एक चमच गरम मसाला डाले हैं आप चाहे तो कहणा खड़ा मसाला भी डाल सकते हैं तो मैं खड़ा मसाले का यूज नहीं करती तो इसलिए एक चमच गरम मसाला डाल दी हूँ के अहलक सा इसको भून लेंगे अभी देखे प्याज अच्छे से भून गया है मुदी इसमें टमाटर डालेंगे मुदी को टमाटर को सोफ्ट होने तक पका लेंगे के लिए नमक डाल-दीजे तो जलदी से सोफ्ट हो जाता है आपि अफ़ने के अगर नहीं नहीं बारीग पीस तो फिर छनी से छान लेंगे इसका पेष्ट बिल्कुल समूथ रहता है तो अभी ठंडा होने देंगे और प्याज का पेश्ट बना लिए हैं तो तेल डाल दिए हैं और चत्पत्ता थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाले हैं और ये कस्मिरी लाल मिर्च है तो ये तीखा नहीं होता बस कलर के लिए रहता है और इसमें ये पेश्ट डाल देंगे और पेश्ट बिल्कुल स्मूथ रहना चाहिए उसमें कोई भी गाट नहीं होना चाहिए अगर आपका स्मूथ नहीं है तो चन्नी से छान ले देखिए कितना स्मूथ है तो अभी इसको भून लेंगे वैसे तो हलका भूना हुआ है तो बहुत ज मलाई आप कोई इच्छा नहीं हो तो नहीं डालिए लेकिन मलाई से टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो मैं तो डालती हूँ तो अभी मलाई को अच्छे से मिला लेंगे इसमें मलाई डालने के बाद प्रॉपर चलाते रहना चाहिए अभी मलाई अच्छे से मिल गया है तो अब इसमें जो सिमला मिर्च और प्याज भून के रखे हैं इसको डाल देंगे इसमें पानी नहीं पड़ता जादे इसकी ग्रेवी बहुत गाड़ी रहती है तो अभी धक कर थोड़ा देर सिमला मिर्च और प्याज को पका लेंगे दो मिनट तक और दो मिनट पकाने के बाद देखे तेल छोड़ने लगा है तो इसमें एक चमच मीट मसाला डालेंगे और आप चाहें तो मीट मसाला नहीं डाल रहे हैं तो गरम मसाला डालें मसाला इसमें बहुत जादे नहीं जाता और यह है कसूरी मेती तो थोड़ा सा कस बस दो मिनट पकाने के बाद सब्जी बनकर रेडी हो जाएगा तो अभी देखिए कितना कलर अच्छा आया है और देखने में कितना टेश्टी लग रहा है सबच्छे से मिलने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि नमक प्याज और टमाटर भूनते समय भी डाले हैं तो नमक इसमें ज्यादे नहीं डालना है और अभी दो मिनट तक और पकने देंगे और दो मिनट पकने के बाद कड़ाही पनीर बन कर त्यार हो गया है इस तरह से बनाएं बहुत पसंद आएगा आप सबको तो अभी गैस बंद कर दिये हैं और इसको खाली कर लेते हैं कडाही पनीर बनके रेडी है तो आप भी इस तरह से बना कर ट्राइ करिएगा बहुत पसंद आएगा और इसको आप रोटी के साथ चावल के साथ या पूरी पडाथा के साथ खाईए बहुत अच्छा लगता है तो कैसी लगी आज की मेरी ये रेसिपी कमेंट करके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए